गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी लोग? आप सभी लोगों को बहुत सारा प्यार और आशीर्वाद। आज हम Keynesian theory of determination of national income का एक रिवीजन आपको भेज रहे हैं। दो तीन बातें इस चैप्टर में बहुत इंपॉर्टेंट हैं और बहुत ध्यान से आपको सुननी है और समझनी है। जब कभी भी हम इस चैप्टर को पढ़ते हैं तो सबसे पहले Keynesian के द्वारा लिए गए कुछ बेसिक अजम्पशंस आपको ध्यान में होने चाहिए। केन्स ने ये माना था, ये अज्यूम किया था कि इन्वेस्टमेंट ऑटोनॉमसली डिटरमाइंड है, यानी कि इन्वेस्टमेंट लेवल ऑफ इनकम और रेट ऑफ इंटरेस्ट पर जो डिपेंड करता है, हम वो वाला इन्वेस्टमेंट यहाँ पर नहीं ले रहे। हम ऑटोनॉमस इन्वेस्टमेंट ले रहे हैं जो इनकम और रेट ऑफ इंटरेस्ट पर डिपेंड नहीं करता। दूसरा, यहाँ पर एग्रीगेट सप्लाई को कांस्टेंट माना गया है क्योंकि हम शॉर्ट रन की बात कर रहे हैं, तो जो कोई भी चेंज आएगा वो एग्रीगेट डिमांड में आएगा। इसके अलावा कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं जैसे marginal propensity to consume, marginal propensity to save, average propensity to consume, average propensity to save. सबसे पहले मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम यानी कि एमपीसी। एमपीसी होता है change in consumption due to change in income, और एमपीएस होता है change in saving due to change in income. क्या मतलब है इस बात का? मान लीजिए इकोनॉमिक इनकम दस हज़ार करोड़ रुपए से बढ़ गई और आपने उस बढ़ी हुई इनकम में से आठ हज़ार करोड़ रुपया कंज्यूम किया और बाकी का दो हज़ार रुपया आपने सेव कर लिया, तो इकोनॉमी का कंजम्पशन एट थाउजेंड रुपीज़ से बढ़ा जबकि इनकम बढ़ी थी टेन थाउजेंड रुपीज़ से। तो change in income ten thousand, change in consumption eight thousand, so eight thousand divided by ten thousand becomes point eight और एटी परसेंट, यानी कि इकोनॉमी का एमपीसी है एटी परसेंट। इस बात का मतलब यह है कि इकोनॉमी में हर बार इनकम का अस्सी प्रतिशत हिस्सा, एटी परसेंट इनकम जो है वो कंज्यूम होगा। एमपीसी है मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव। मैंने दस हज़ार रुपये में से टू थाउजेंड करोड़ रुपीज़ सेव किया, so the MPC become two thousand divided by ten thousand is equal to point two और twenty percent. It means that with every increase in income by uh, say for example 100 crore और whatever it may be, the economy is going to save by 20%. Now अब इसके बाद है एपीसी और एपीएस। अच्छा, एक और बात यहाँ पर बता दें, मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम की जो वैल्यू है वो हमेशा ज़ीरो से बड़ी रहती है और एक से छोटी रहती है, और जो एमपीएस है इसकी वैल्यू नेगेटिव में भी जा सकती है। ठीक है, ध्यान रखेंगे, दोनों को जोड़ेंगे, एमपीसी और एमपीएस को जोड़ेंगे तो हमेशा वैल्यू वन रहेगी। एमपीसी और एमपीएस के बाद एपीसी और APS, average propensity to consume और average propensity to save. Average कैसे निकालते हैं आप? हमेशा टोटल को टोटल से डिवाइड करके। अगर आप टोटल कंजम्पशन को टोटल इनकम से डिवाइड करेंगे तो आपके पास एपीसी आएगा, यानी कि एवरेज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम आएगा। सपोज आपकी इकोनॉमी की इनकम है फोर्टी थाउजेंड करोड़ रुपीस और थर्टी टू थाउजेंड करोड़ रुपीस आपका कंजम्पशन है, तो thirty two thousand divided by forty thousand यानी कि एटी परसेंट आपका आ, जो है एट परसेंट या वैल्यू जो भी है आ, आपका एपीसी एटी परसेंट हो जाएगा। और अगर हम एपीएस की बात करें तो फोर्टी थाउजेंड में से आपने एट थाउजेंड रुपीज़ सेव करा है तो eight thousand divided by forty thousand करेंगे तो ट्वेंटी परसेंट आपका एपीएस आ जाएगा। एपीसी और एपीएस दोनों की वैल्यू वन के बराबर होती है। अगर हम कंजम्पशन फंक्शन को डायग्राम पर प्लॉट करते हैं तो अगर कंजम्पशन फंक्शन लीनियर होगा तो कंजम्पशन फंक्शन की लाइन वाई एक्सिस से शुरू होगी। से फॉर एग्जांपल आपकी इनकम अगर ज़ीरो है तो कंजम्पशन है ओ ए। ओ ए एक ऑटोनॉमस कंजम्पशन है जो आपकी इनकम पर डिपेंड नहीं करेगा। तो आपका कंजम्पशन फंक्शन स्ट्रेट लाइन होगा, लीनियर होगा अगर एमपीसी कांस्टेंट है तो। लेकिन अगर एमपीसी लगातार बदल रहा है तो आपका कंजम्पशन फंक्शन जो है वो कर्व के फॉर्म में बढ़ेगा। लेकिन एक बात आपको बहुत ध्यान से सुन लेनी है कि लीनियर कंजम्पशन फंक्शन एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन है। कंजम्पशन फंक्शन हमेशा नॉन लीनियर होता है। केन्स ने हमको साइकोलॉजिकल लॉ ऑफ कंजम्पशन दिया। उस लॉ में केन्स ने हमको ये बताया कि as the level of income increases, consumption increases, but the proportionate change in consumption is less than proportionate change in income. इसका मतलब यह है कि जैसे जैसे इनकम बढ़ेगी आपका टोटल कंजम्पशन तो बढ़ेगा, आपका एपीसी तो बढ़ेगा, लेकिन मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम जो है वो लगातार कम होता जाएगा। पहले एमपीसी ज़्यादा होगा, फिर उसके बाद एमपीसी कम होगा और इनकम बढ़ेगी तो एमपीसी लगातार कम होता जाएगा। इस बात का मतलब ये है कि जब हमारी मोर इम्पॉर्टेंट वांट्स पूरी हो जाती हैं तो आगे की इनकम्स या फर्दर इनकम में से हम बहुत कम पैसा खर्च करते हैं लेस इम्पॉर्टेंट वांट्स पर, जिसकी वजह से एमपीसी तो हमारा लगातार गिरता जाता है और एमपीएस बढ़ना शुरू हो जाता है, क्योंकि one minus M P C is M P S. अगर एमपीसी गिर रहा है तो फिर क्या बढ़ रहा है? एमपीएस बढ़ेगा। यस, तो इस बात का मतलब ये भी रहा कि जिन देशों में इनकम कम होगी, जिन देशों का डेवलपमेंट कम है, उन देशों में एमपीसी ज़्यादा होगा और जिन देशों में लेवल ऑफ डेवलपमेंट ज़्यादा है वहाँ पर एमपीसी कम होगा। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में, वेल नेक्स्ट ऑडियो में मैं आपको आगे की बात बताता हूँ।